मित्रों को जय जय सिया राम प्रभु श्री राम की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। दिशाएँ भी तय करती है शुभ अशुभ फल। दिशा शूल क्या होता है? एक दिशा विशेष में जाने पर जब हानि या अशुभ परिणाम मिलने की आशंका हो, वह दिशा शूल कहलाती है। प्राचीन काल से ही कार्य विशेष के लिए निकलने से पहले दिशा का विचार अवश्य किया जाता था। सोमवार शनिवार को पूर्व दिशा, मंगलवार बुधवार को उत्तर दिशा, रविवार शुक्रवार को पश्चिम दिशा तथा बृहस्पतिवार को दक्षिण दिशा में भूल कर भी यात्रा नहीं करनी चाहिए। इसके अतिरिक्त सोमवार गुरुवार को दक्षिण पूर्व, रविवार शुक्रवार को दक्षिण पश्चिम दिशा, मंगलवार को उत्तर पश्चिम दिशा तथा बुधवार शनिवार को उत्तर पूर्व दिशा में यात्रा नहीं करना चाहिए। अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य जैसे व्यापार व्यवसाय से संबंधित यात्राएँ, धार्मिक एवं पर्यटन स्थल की यात्राएँ, वर कन्या की विदाई, द्विरागमन, शहर परिवर्तन, उच्च शिक्षा प्राप्ति हेतु दाखिला या विदेश यात्रा आदि के दौरान यात्रा वाले दिन गोचर का चंद्र यदि सामने अथवा दाहिने हो तो अत्यंत शुभ एवं लाभदायक है और गोचर का चंद्र यदि बाएँ या पीठ की तरफ हो तो विपरीत परिणाम मिलने की संभावना ज्यादा रहती है। जब गोचर का चंद्र मेष सिंह धनु राशि में हो तब वह पूरब दिशा में रहता है। वृष कन्या मकर राशि का चंद्र दक्षिण दिशा में तथा मिथुन तुला कुंभ राशि का चंद्र पश्चिम दिशा में, और जब चंद्र कर्क वृश्चिक मीन राशि में हो तब वह उत्तर दिशा में रहता है। यदि इसका उपाय क्या है कि यदि यात्रा अति आवश्यक या आपातकालीन दिशाशूल यात्रा करनी पड़ रही है तो ये उपाय करें, देवताओं एवं पितरों का आशीर्वाद लेकर यात्रा की जा सकती है। रविवार को दलिया घी शक्कर खाकर, सोमवार को दर्पण देखकर, मंगलवार को गुड़ खाकर और पानी पीकर, बुधवार को धनिया या तिल खाकर, गुरुवार को दही खाकर, शुक्रवार को जौ खाकर, शनिवार को उड़द या अदरक खाकर यात्रा की जा सकती है। एक जगह से जाकर उसी दिन दूसरी जगह से घर वापस लौट आने की स्थिति में दिशाशूल प्रभावी नहीं माना जाता है।